नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Indian Oil Corporation Limited. ये स्टॉक 166 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 0.19% का डाउन मूव दिया था। मार्केट कैप हो गई है इसकी two lakh thirty four thousand six hundred fifty three crore की। प्रमोटर होल्डिंग 51.50% है। बुक वैल्यू 130 है। डिविडेंड यील्ड 7.22% है एंड फेस वैल्यू 10 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो ये स्टॉक जो है वो अभी 50 डीएमए को डेथ क्रॉस तो नहीं दिया है प्राइस ने, बट बिल्कुल उसके कगार पे ज़रूर खड़ा है। हो सकता है यहाँ से रिवर्सल ले तो बहुत अच्छी बात होगी। एंड uh, मतलब अभी के लिए देखें तो ये स्टॉक 50 एंड 200 डीएमए दोनों से ऊपर ट्रेड कर रहा है अभी। एंड पी रेशो की बात करें तो मीडियम से पी रेशो छोटू सी नीचे है एंड वन मंथ के टाइम स्पैन पे देखें तो बिल्कुल मीडियम पे है, तो कोई इतनी दिक्कत की बात नहीं है। अभी के लिए ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन में देखें तो वो थोड़ा सा डाइव डाउन किया है एंड जो सेल्स है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बहुत ही ज़्यादा छोटू सी डिक्रीज़ हुई थी एंड कम बैक कर जाएगा। काफ़ी पुराना कंपनी है एंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है। तो अभी के लिए देखें तो आज हमें एक स्पिनिंग टॉप बनता हुआ दिखाई दिया है। स्टॉक नीचे आया था, ये सपोर्ट जो हमें लग रहा था कि जो ब्रेक नहीं करेगा उसको इसने ब्रेक किया है। आज स्टॉक काफ़ी नीचे आया था, बट यस हमें रिवर्सल ज़रूर यहाँ पे देखने को मिला है। यहाँ पे वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम आज आया है 13.44 मिलियन का एंड वॉल्यूम काफ़ी अच्छा आया है। उससे पहले फ्राइडे को आया था 19.27 मिलियन का, उससे पहले आया था 18 समथिंग मिलियन का। तो वॉल्यूम ठीक है, काफ़ी अच्छा आया है, बट पहले के मुकाबले उतना वॉल्यूम नहीं आया है, तो वॉल्यूम थोड़ा सा ड्रॉप हुआ है। अभी मेरे को लगता है कि अगर ये थोड़ा सा यहाँ पे ये सपोर्ट बनाती है आरएसआई एंड ये रेजिस्टेंस भी है आरएसआई की, तो उसको ये फेस भी कर रहा है। ऑफ कोर्स यहाँ से निकलने में मशक्क़त भी लेगा और ऊपर से यहाँ पे थोड़ा सा इसको यहाँ पे जब रेंज शिफ्ट करेगा तब भी दिक्कत आएगी। तो अभी के लिए बेसिकली यहाँ पे मुझे लगता है बोलिंजर बैंड लगा लेना चाहिए, यहाँ पे हेल्पफुल हो सकता है हमारे लिए। तो बोलिंजर बैंड का माउथ देखिए यहाँ पे अगर देखिए जहाँ पे ब्रॉड था उसके कंपैरिजन में देखें तो काफ़ी ज़्यादा नैरो हो चुका है। यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा ब्रॉड था, काफ़ी ज़्यादा नैरो है। एनी टाइम मुझे लगता है ब्रेकआउट दे सकता है। अगर एक कोई न्यूज़ आ जाए तो पुश मिल जाए तो एक अलग बात है, बहुत अच्छी बात हो जाएगी। बट अभी के लिए देखें तो मुझे स्टॉक जो है वो थोड़ा सा बायर्स सेलर्स दोनों के ही हाथ में लग रहा है। थोड़ा सा रिवर्सल ज़रूर मिला है, बट यहाँ पे ये ज़रूर बोलूँगी कि सेलर्स के हाथ में ज़्यादा लग रहा है। वीकली चार्ट एक बार देख लेते हैं। तो वीकली चार्ट पे देखिए आज स्पिनिंग ये तो हमें मिला है स्पिनिंग टॉप एंड यहाँ पे भी स्टॉक हमें थोड़ा सा सेलर्स के हाथ में जाता हुआ दिखाई दिया था। पियर्सिंग कैंडल पैटर्न यहाँ पे बना था एंड आज भी थोड़ा सा यहाँ पे स्पिनिंग टॉप रेड का ही हमें बना है। हालांकि हमें बहुत ही ज़्यादा छोटू सा मूव मिला है बट मिला ज़रूर है। ये तो चलो सेवन सेवन पूरे पूरे वीक की कैंडल्स हैं, ये आज एक सिंगल डे ही हुआ है। तो थोड़ा सा देख लेते हैं कि कहाँ तक ये कैंडल लेके जाती है जब वीकेंड होता है। आज ये जो हमारी परफेक्ट कैंडल ट्रायंगल जो हमने बनाई थी उसको टच करके ये वापस आया है। रिवर्सल हमें ज़रूर मिला है जो कि एक काफ़ी पॉजिटिव बात है यहाँ पे। एंड uh, अभी के लिए आर एस आई देखें तो 57.74 पे है वीकली एंड डेली आर एस आई एक बार चेक कर लेते हैं तो वो है 49.81 पे, मतलब फिफ्टी के आसपास। एंड मुझे लगता है कि यहाँ से एनी डे एनी डे ये ये स्टॉक काफ़ी हमारी पेशेंस को टेस्ट कर रहा है, बट मुझे लगता है एनी डे इसका ब्रेकआउट हो सकता है। यहाँ से थोड़ा सा इसको पुश मिले अगर किसी चीज़ का कोई न्यूज़ आए या कुछ हो तो मुझे लगता है इसको बड़े आराम से ही निकल सकता है। यहाँ पे भी देखिए काफ़ी टाइम तक ये कंसोलिडेट करता है वैसे यूजली। यहाँ पे चलो एक माउंटेन बना है, मूव मिले हैं, बट यहाँ पे अगर मूव की बात करेंगे तो हम ये कब से स्टार्ट हुए थे, अक्टूबर एंड से, अक्टूबर लास्ट वीक से स्टार्ट हुए थे। एंड देखिए अगर हम कितने के मूव मिले हैं हमें तो यहाँ पे हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूव मिले थे जो कि 112 परसेंट, एक सौ तेरह परसेंट के आसपास के हमें मूव मिले थे। तो उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट करना बनता भी है, कंसोलिडेट करना बनता भी है। एंड uh, उसके बाद मुझे लगता है कि थोड़ा सा मशक्क़त करके अगर ये निकलेगा, थोड़ा सा इसको ऑफकोर्स वॉल्यूम की थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि ये वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा डाउन है इस स्टॉक को निकलने के लिए, क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस बहुत सारी आ चुकी हैं। एक बार बीएसई पे चलते हैं। बीएसई पे देखिए इसका प्राइस बैंड जो है वो है टेन परसेंट का एंड न्यूज़ ऐसा सच कोई भी नहीं है जो इसके प्राइस के अप डाउन मूव में किसी तरीके की मदद करेगी। बट ये स्पिनिंग टॉप है, मुझे लगता है कि जैसे कि हम बोलते हैं कि स्पिनिंग टॉप ट्रेंड रिवर्सल होता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे डाउन जा रहा है, हो सकता है कि यहाँ से रिवर्स करके कल ऊपर उठे। अभी अगर हम यहाँ पे एंट्री की बात करें तो मुझे अभी लगता नहीं है कि एंट्री किसी भी तरीके से बनानी चाहिए। लॉन्ग टर्म की अगर आपकी एंट्री है, लाइक लॉन्ग टर्म की मैं बात कर रही हूँ कि एक साल की एंट्री है कुछ है, तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छी ये रन दे सकता है। बट अगर आपकी लॉन्ग टर्म की एंट्री नहीं है तो मुझे लगता है कि शॉर्ट टर्म के लिए लाइक वन वीक के लिए भी या वन मंथ के लिए भी थोड़ा सा आपको संभल के चलना चाहिए, क्योंकि अभी स्टॉक का ना इसका कुछ दीन ईमान मुझे लग नहीं रहा है, कभी भी कुछ भी करा है। एंड ऐसा नहीं है कि मार्केट ऊपर नहीं गई है, मार्केट भी ऊपर गई है। फोर्थ जून के बाद सारे स्टॉक्स रिकवर हो चुके हैं और उससे बड़े अच्छे मूव मिले हैं, बट ये अभी हाफ भी नहीं कवर कर पाया। ऊपर गया था सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास इसने रिकवरी दे दी थी, उसके बाद फिर से डाउन चला गया, तो फिर से ये थोड़ी सी दिक्कत हो गई है। तो ये जितनी हमारी पेशेंस टेस्ट करा है उतने ही अच्छे हमें मूव डेफिनेटली मिलेंगे, बट थोड़ा सा यहाँ पे देख के चलते हैं। अब ये जो टारगेट है हम यहाँ पे लेके चले थे इस वीक के एंड के कि ये हो सकता है, क्योंकि उम्मीद थी कि यहाँ से थोड़ा सा निकल जाएगा। यहाँ पे लो इसका था sixty one sixty six point one zero, इसका था one sixty six point two six, तो ऐसा कोई ट्वीज़र बॉटम भी नहीं बना है कि बुलिश पैटर्न बने। बट येस यहाँ पे ट्वीज़र टॉप आई थिंक ज़रूर बना था एंड उसके बाद मार्केट नीचे भी गई थी, सॉरी स्टॉक नीचे गया था, मार्केट नहीं स्टॉक नीचे गया था। एंड अभी के लिए मुझे लगता है कि थोड़ा सा इंतज़ार करें, ये वाली जो रेजिस्टेंस है वन हंड्रेड एंड सेवेंटी की, इसके ऊपर जैसे ही ये सस्टेन कर जाएगा फिर मुझे लगता है कि बड़े अच्छे से एंट्री बनाई जा सकती है, या फिर मार्केट में वॉल्यूम के ऊपर ध्यान रखें तो एंट्री बनाई जा सकती है। अभी के लिए मैं ये टारगेट रिवाइज कर रही हूँ एंड मैं ये टारगेट लेके चली हूँ यहाँ तक के यहाँ तक, यस, यहाँ तक के टारगेट लेके चली हूँ 185 के, एंड मुझे लगता है कि इतना शायद हो सकता है कि ये दे जाए। बाकी अगर कल भी मूव नहीं मिले तो हो सकता है हमें टारगेट फिर से रिवाइज करने पड़े, ठीक है। तो ये मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए, पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।